नमस्कार दोस्तों, आज की क्लास में हम लोग जो Construction Material पढ़ रहे थे उसको आगे बढ़ाएंगे और नया चैप्टर पढ़ेंगे जिसमें Timber का हम लोग स्टार्ट करेंगे। ठीक है, पीछे हम लोगों ने कई क्लासेस और पढ़ चुकी हैं, यदि आपने अभी तक उनको नहीं पढ़ा है तो पहले जा करके उनको पढ़ लीजिए। वैसे ये इंडिविजुअल टॉपिक है तो Timber एक नया प्रोडक्ट है, तो यदि आप पीछे नहीं भी पढ़े हैं तो समझ में तो आएगा आपको, बट एक होता है कि आप सीक्वेंस से चीज़ों को पढ़ लीजिए। लेकिन हाँ, यदि कोई वीडियो Timber का ही ये पहला वीडियो है, अब Timber का यदि आप दूसरा वीडियो तो पहले पहला पढ़ के तभी पढ़ा करिए, मतलब एक टॉपिक एटलीस्ट अपने आप में कंप्लीट किया। ठीक है, तो Timber वाले टॉपिक में आज हम लोग आपके सिलेबस के अकॉर्डिंग बिल्कुल चलते हुए, आपका जो सिलेबस है उसके अकॉर्डिंग चलते हुए पूरा Timber का टॉपिक जो हम लोग ख़त्म करेंगे। आप अपना सिलेबस अपने बोर्ड की साइट पर जा करके वहाँ से निकाल करके आराम से देख सकते हैं, या फिर Civil Tech Solution के एंड्रॉयड ऐप पर भी आपको सिलेबस अपना मिल जाएगा। ठीक है ना, चलिए आइए स्टार्ट करते हैं हम लोग Timber में। Timber क्या है, सबसे पहले परिभाषा से स्टार्ट करेंगे। ठीक है, तो स्टार्ट करते हैं हम लोग Timber. आप Timber का मतलब समझिए, हिंदी में इसको कहते हैं इमारती लकड़ी। इसको क्या बोलते हैं? इमारती लकड़ी। ठीक है, Timber को क्या बोलते हैं? इमारती लकड़ी। अब एक लकड़ी का मतलब वुड भी होता है, आप वुड सुने होंगे, वुड, वुड, और वुड मतलब भी लकड़ी होता है। फिर Timber उससे किस तरह से डिफरेंस है? डिफरेंट ये है, वुड का मतलब भी लकड़ी होता है, लेकिन Timber उससे इस तरह से डिफरेंट है। क्यों? क्योंकि ये इमारती लकड़ी को दिखाता है, ऐसी लकड़ी जो इमारत में यानी बिल्डिंग में प्रयोग होने वाली। इमारती का मतलब क्या होता है? इमारत, और इमारत का मतलब होता है बिल्डिंग, यानी बिल्डिंग में प्रयोग की जाने वाली जो लकड़ी है, और बिल्डिंग का मतलब किसी भी तरीके की बिल्डिंग, कोई भी कंस्ट्रक्शन वर्क जिसमें लकड़ी का प्रयोग होता है, उस लकड़ी को हम लोग Timber के अंतर्गत रखते हैं। ठीक है, कोई भी वुड Timber हो ये जरूरी नहीं है। ठीक है ना, अब इसको, इन चीज़ों को ठीक से समझने के लिए हमें कुछ विशेष तरह की जो टिम्बर्स हैं उनके बारे में पढ़ना पड़ेगा, Timber का स्ट्रक्चर कैसा होता है उसको समझना पड़ेगा, तमाम चीज़ों को समझना है तो वन बाय वन चीज़ों को समझते हैं। सबसे पहले जो हम अपना टॉपिक कवर करने वाले हैं, जो कि शायद सिलेबस में पॉइंटेड ना हो आपके, लेकिन इंपॉर्टेंट है। देखिए, आप अपना सिलेबस निकालेंगे, उसमें कई पॉइंट्स आपको दिए रहेंगे Timber के, वो सारे तो मैं कवर करूंगा ही, लेकिन कुछ चीज़ें अतिरिक्त जोड़ूंगा जो आपके लिए हेल्पफुल होंगी। ठीक है, जैसा कि पीछे आप लोगों ने देखा है कि हम लोग कैसे चलते आ रहे हैं, ठीक है, कैसे चलते आ रहे हैं, और वैसे ही हम लोग चलते जाएंगे, एक एक चीज़ों को आराम से कवर करते हुए। ठीक है, आइए देखते हैं, अब हम लोग स्टार्ट करेंगे पहला टॉपिक अपना।
जिसमें पढ़ेंगे हम लोग किसके बारे में। सबसे पहले Timber क्या होता है ये तो देख लिए आप। अब हम लोग स्ट्रक्चर के बारे में पढ़ेंगे उसके, Timber का स्ट्रक्चर कैसा होता है, यानी स्ट्रक्चर ऑफ Timber, ठीक है ना, स्ट्रक्चर ऑफ Timber इसके बारे में पढ़ेंगे, ठीक है ना। हालांकि हो सकता है ये चीज़ आपको अपने सिलेबस में मेंशन ना दिखाई दे, बट परेशान होने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है ना। कल कम नहीं होना चाहिए सिलेबस से, उससे ज़्यादा पढ़ने में कोई बुराई आपको नहीं, ठीक है। अब स्ट्रक्चर ऑफ Timber का मतलब यहाँ Timber से अर्थ जो है हमारे, Timber का अर्थ यहाँ पर मैं Timber बाद में लिखूंगा, बल्कि मैं पहले लिखूंगा ट्री। ट्री से ही Timber बनेगा, कोई भी Timber हो वो किससे बनेगा, ट्री से बनेगा, यानी किसी न किसी पेड़ से बनेगा। और देखिए पेड़ दो तरह के बेसिकली होते हैं, पेड़ जो होते हैं बेसिकली वो दो तरह के होते हैं। एक पेड़ जो वो होता है जो इंजीनियरिंग पॉइंट ऑफ व्यू से होता है इंपॉर्टेंट, और एक पेड़ जो होता है जो इंजीनियरिंग पॉइंट ऑफ व्यू से उतना इंपॉर्टेंट नहीं। जैसे केले का पेड़ का हम क्या करेंगे, अमरूद के पेड़ का हम क्या करने वाले हैं, इन सब चीज़ों के पेड़ का हमें कोई खास प्रयोग नहीं होता है हमारे इंजीनियरिंग पॉइंट ऑफ व्यू से। बाकी उनका दूसरा है कि भाई फल मिल रहे हैं, ये है वो दूसरी बातें होगी, हमें कोई खास इसकी ज़रूरत नहीं है, ठीक है। अब अगर एक पेड़ को आप ध्यान से देखे होंगे तो मैं आपको बता दूं, एक पेड़ का यदि हम लोग तना ले लें, मान लीजिए ये आपका पेड़ का जो है वो, ये ऐसे पेड़ का ऐसे जो है, ऐसे पेड़ का जो है एक तना है और तने का कटा हुआ भाग है। तने का क्या है, ये कटा हुआ भाग है। कटे का मतलब मान लीजिए कि ये जो था वो कुछ ऐसे लंबा सा पेड़ का तना रहा होगा, उसका एक कटा हुआ भाग हमने यहाँ पे ले लिया। और कटे हुए भाग में एक चीज़ जान लीजिएगा कि अगर पेड़ के तने को ऐसे काटेंगे ना तो उसका क्रॉस सेक्शन आपको यहाँ पर दिख रहा है, ठीक है ना। तो क्रॉस सेक्शन कैसे दिख रहा है इसका, यहाँ पर समझिएगा ये पूरे पेड़ का कि लकड़ी बीच में ना थोड़ी सी गहरी सी दिखाई देती है, गाढ़े रंग की दिखाई देती है। यहाँ पर जो ट्री होता है, देखिए मैं चाहूँ तो तुरंत ये डायग्राम आपको दिखा सकता हूँ, गूगल से निकाल करके दिखा दूंगा, लेकिन एग्जाम में आपको बनाना पड़ सकता है, इस वजह से मैं जानबूझ करके आपको खुद से बना के दिखा रहा हूँ। ये गाढ़े रंग की थोड़ी सी डार्क होती है लकड़ी, फिर इस गाढ़े वाले लकड़ी के चारों तरफ, गाढ़ी वाली लकड़ी के चारों तरफ ऐसे धीरे धीरे, ऐसे धीरे धीरे आपको ऐसे हल्के हल्के से निशान दिखाई देंगे, ऐसे ऐसे निशान आपस में ऐसे इनको दिखाई देंगे। फिर इनसे, इन निशानों से आप देखेंगे ध्यान से तो इधर बाहर की तरफ निकली हुई कुछ लाइनें ऐसे लकड़ी में दिखाई देंगी, ऐसे ऐसे दिखाई देंगी इस टाइप से। बात समझ आ रही है ना? तो ये आपका एक लकड़ी का हिस्सा इस तरीके से आपको कुछ दिखाई देगा। अगर तना काटेंगे तो वो कट के कुछ इस तरह से दिखता है। अब इसमें कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ों को आपको माइंड करते चलना है, वो क्या है उनको हम लोग ध्यान देते हैं ज़रा।
जानते हैं लकड़ी के चारों तरफ, लकड़ी के चारों तरफ ऐसे ना, ऐसे इस टाइप से उसके चारों तरफ उसकी छाल रहती है। चारों तरफ क्या लगी रहती है? छाल रहती है। यानी यदि हम लोग साफ सुथरे शब्दों में कहें तो लकड़ी का जो बाहरी हिस्सा होता है, वो जो खोल होती है, जो खुरदुरी सी दिखती है आपको, वो उसकी क्या होती है, जिसको हम लोग बोलते हैं आउटर बार्क। आउटर बार्क, ठीक है, आउटर बार्क यानी इसको बाहरी छाल बोलते हैं, ठीक है ना। जो बाहर का देखे होंगे खुरदुरा खुरदुरा तो हिस्सा रहता है, आउटर बार्क होती है यानी बाहरी छाल होती है। ये बाहरी छाल एग्जाम में बनाने के लिए कई बार आ जाता है, मैं कैसे आता है मैं दिखाऊंगा क्वेश्चन एग्जाम टाइम में। बाहरी छाल इसको बोलते हैं, ठीक है ना। आप कभी पेड़ के जो ब्राउन वाले भाग को है उसको उखाड़िए जरा अंदर, तो एक छिलके जैसा हिस्सा दिखता है, वो उसकी इनर बार्क होती है, जो आउटर बार्क के ठीक अंदर होती है, जिसको हम लोग बोलते हैं क्या, inner bark. Inner bark, outer bark के अंदर क्या होती है, इनर बार्क। और इनर बार्क के अंदर, इनर बार्क मतलब वो जैसे वो खुरदरे वाला हिस्सा पेड़ का हटाएं, फिर उसके अंदर जब जाते हैं तो एक छिलके जैसा दिखता है, और जब छिलके को हटाएंगे ना तो अंदर एक नरम सी लकड़ी, यानी या तो चिपचिपा पदार्थ, कभी कभी पेड़ में देखते होंगे गोंद सा चिपचिपा लेई जैसा पदार्थ भी दिखता है, ठीक है ना। तो उस उस पदार्थ को बोलते हैं हम लोग सैप वुड। क्या बोलते हैं? सैप वुड, यानी वो एक चिपचिपा पदार्थ है। मैं आपको थोड़ी देर में समझाऊंगा कि किस क्या हो रहा है एक्चुअली, वो बातें बाद में समझ में आएंगी। तो वो सैप वुड है। सैप वुड के अंदर आपको जानते हैं, सैप वुड के अंदर वुड होती है, और वो वुड जो होती है ना अंदर की लकड़ी, यहाँ से यहाँ तक की लकड़ी मान लीजिए, इस वुड को बोलते हैं हम लोग, या इतना नहीं बल्कि और थोड़ा कम, ऐसे थोड़े दूर की जो लकड़ी होती है, सैप वुड के अंदर एक लकड़ी होती है जो पेड़ के चारों तरफ, उस लकड़ी को हम लोग बोलते हैं सॉफ्ट वुड। उसको क्या बोलते हैं? सॉफ्ट वुड। और फिर सॉफ्ट वुड के अंदर जो होता है उसको बोलते हैं हम लोग हार्टवुड, या हार्डवुड भी बोल सकते हैं, हार्टवुड, हार्टवुड या फिर हार्डवुड यानी कठोर लकड़ी भी। और ये जो सबसे बीच का रंगीन थोड़ा सा डार्क, यानी ये डार्क पोर्शन को हम लोग बोलते हैं पिथ। क्या बोलते हैं डार्क पोर्शन को? पिथ बोलते हैं। तो देखिए ये जो इस टाइप से पेड़ का जो क्रॉस सेक्शन आप देख रहे हैं ना, उसमें क्या क्या है ध्यान समझ लीजिएगा। छाल है बाहरी वाली, बाहरी छाल के अंदर भीतरी छाल है। भीतरी छाल असल में जब पेड़ उगता है ना, जब बड़ा होता है तो मान लीजिए इतना मोटा उसका तना है, तो तने के बीच से, मतलब ये ये तना अगर लें तो इसके सेंटर से फ्लो नहीं होता है। जैसे आपको ज़मीन से कुछ मिनरल्स लेने हैं या फिर कोई चीज़ उठानी है तो वो बाहर बाहर जो पेड़ का तना होता है उसके बाहरी किनारे से रस ऐसे ऊपर चढ़ता है। अब वो रस ऊपर जब चढ़ता है तो धीरे धीरे सूख करके अंदर लकड़ी बनाता है, फिर बाहर नया रस चढ़ता है, फिर लकड़ी। तो सबसे बीच की जो लकड़ी होती है ना वो सबसे पुरानी बनी हुई पोर्शन होता है, सबसे पुराना हिस्सा लकड़ी का ये होता है। तो इसको बोलते हैं हम लोग पिथ। पिथ क्या होता है? सबसे ज्यादा थोड़ा सा गहरे रंग का होता है या डार्क होता है, ठीक है ना। अभी एक एक के बारे में बात कर लेंगे। तो ये ये डार्कर पोर्शन है, इसके बाहर की लकड़ी थोड़ी कड़ी होगी, और जो सबसे ताजा लकड़ी जो बाहर बन रहा होता है, सबसे बाहर बनने वाली जो ताजी लकड़ी होती है इधर की तरफ बाहर बाहर, वो लकड़ी होती है सॉफ्ट वुड। तो अगर पेड़ का सबसे कमजोर हिस्सा जो है ना वो छाल के ठीक अंदर का हिस्सा है, छाल के ठीक अंदर का हिस्सा सबसे कमजोर हिस्सा होता है, ठीक है। तो I hope आपको इतनी बातें क्लियर हुई होंगी कि कैसे पेड़ का स्ट्रक्चर होता है, ठीक है ना। अब एक चीज और यहाँ पे समझिएगा, ये जो लाइनें ऐसे येलो कलर की रेडियली जा रही हैं, ये जो रेडियल लाइंस हैं, मतलब अगर हम लोग इनकी बात करें, ये रेडियल लाइंस जो हैं वो क्या हैं, ठीक है। ये जो रेडियल लाइंस हैं, ये रेडियल लाइंस, ये कहें येलो वाली या ये येलो वाली लाइन कहें, इन रेडियल लाइंस को हम लोग क्या कहेंगे, तो इनको कहते हैं हम लोग मेड्यूलरी रेज। इनको क्या कहते हैं? मेड्यूलरी रेज, यानी मज्जा रश्मि। हिंदी में क्या बोलते हैं, मैं सबका हिंदी नाम भी बताऊंगा, मज्जा रश्मि, मज्जा रश्मि, ठीक है ना। इनर बार्क को मतलब आंतरिक छाल, आंतरिक छाल, ठीक है। और पिथ का मतलब हिंदी में भी इसको पिथ ही बोलते हैं, हिंदी में भी इसको क्या बोलते हैं, पिथ बोलते हैं। हार्टवुड का मतलब क्या होता है, अंतःकाष्ठ, अंतःकाष्ठ, काष्ठ मतलब लकड़ी या Timber. सॉफ्टवुड का मतलब समझ गए होंगे आपका आ, नरम, नरम लकड़ी, नरम लकड़ी, ठीक है ना। और सैपवुड का मतलब होता है रस, काष्ठ रस इसको बोलते हैं, रस काष्ठ, यानी इसमें ज़्यादातर काष्ठ मतलब होता है लकड़ी, ठीक है ना। तो ये हिंदी नाम के साथ मैंने सबको बताया आप लोगों को। ये मेडुलरी रेज को आपने समझा। फिर ये जो रिंग रिंग सी बनी है, ये जो ऐसे पिथ के चारों तरफ ऐसे रिंग दिखाई दे रही हैं, इन रिंग्स को क्या बोलते हैं? इन रिंग्स को बोलते हैं एनुअल रिंग्स। इन रिंग्स को क्या बोलते हैं?
एनुअल रिंग्स यानी बोलते हैं वार्षिक वलय। इनको क्या बोलते हैं हम लोग? वार्षिक वलय। यानी अब इनका, इनके बारे में थोड़ा थोड़ा तो मैंने बताया आपको, लेकिन थोड़ा थोड़ा आपको हिसाब किताब और समझना बाकी है। देखिए, यदि हम लोग किसी ट्री को ठीक से समझने, समझें अच्छा ठीक तरीके से इसको, तो इसमें बहुत कुछ और है समझने के लिए, ठीक है ना। बहुत कुछ और का मतलब होता है कि ट्री का एक तरीके का ये जो डायग्राम आप देख रहे हैं स्ट्रक्चर, ये इसका मैक्रो स्ट्रक्चर है। कैसा स्ट्रक्चर है? मैक्रो स्ट्रक्चर, ठीक है ना। अभी हम लोग चाहें तो इसका माइक्रो स्ट्रक्चर भी पढ़ सकते हैं। माइक्रो स्ट्रक्चर का मतलब क्या होता है? माइक्रो स्ट्रक्चर का मतलब होता है इसको और गहनता से जाके इसके सेलुलर लेवल पे जाके समझना कि इसमें कितनी तरह की सेल्स होती हैं, कंडक्टिव सेल्स क्या होती हैं, और उसके मतलब माइक्रो लेवल का मतलब होता है तमाम तरह की चीज़ों के बारे में समझना कि तमाम तरह के इसके जो आ, मतलब आ, सेल्स के बारे में। सेल्स भी तीन चार तरह की, मैकेनिकल सेल्स हैं, कंडक्टिव सेल्स हैं। तो सेल्स का मतलब होता है इसको और सूक्ष्म स्तर पे, मतलब अधिक सूक्ष्म, माइक्रो का मतलब होता है अधिक सूक्ष्म स्तर पे भी इसको समझा जा सकता है, लेकिन हमें उस लेवल पर जाके ट्री को समझने की जरूरत नहीं है। कुछ चीज़ें आपको जेई के एग्जाम के लिए भी छोड़ी जाएंगी, सब यही नहीं जानना है बाकी, लेकिन आपके एग्जाम के जो पॉइंट ऑफ व्यू से है वो तो इतना भी नहीं दिया है, लेकिन आप इसको तैयार रखिएगा, इसका आ, मतलब ट्री को समझाने के लिए आपके एग्जाम में आ सकता है। तो आपका ये स्ट्रक्चर, इसमें किसका काम क्या होता है उसको भी समझना है। अभी हम लोग जो पढ़ रहे हैं वो माइक्रो स्ट्रक्चर, यानी माइक्रो से थोड़ा ऊपर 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 से देख रहे हैं चीज़ों को, और अंदर जा करके सोचेंगे तो माइक्रो स्ट्रक्चर हो जाएगा उसका। तो अभी माइक्रो स्ट्रक्चर के बारे में समझे एक पेड़ के, ठीक है, एक पेड़ की संरचना के बारे में हम लोग बात कर रहे हैं। तो थोड़ा और अभी हमने क्या जाना कि हम लोग इमारती लकड़ी को समझ समझने वाले हैं, और इमारती लकड़ी में कोई भी ट्री यदि यूज होगा तो वो ट्री इसी तरह का होगा, उसमें इतनी चीज़ें पाई जाएंगी, ठीक है ना। ज़्यादातर मैं आपको थोड़ा सा और अभी बताने का वो करूंगा, पहले तो इनके बारे में समझ लीजिए कि एक ट्री में इन चीज़ों का मतलब क्या होता है, ठीक है। तो मैं वन बाय वन यदि बात करूं आपसे कि जो चीज़ें होती हैं, पिथ क्या होता है, तो किसी क्रॉस सेक्शन का या तने का बीच का जो सबसे बीच का भाग होता है, जो लगभग थोड़े गाढ़े रंग का होता है, और इसमें कंडक्टिविटी सबसे कम होती है, इसमें हलचल सबसे कम होती है, हलचल मतलब इसमें रसों का प्रवाह सबसे कम होता है, ठीक है। और ये लकड़ी का सबसे पुराना हिस्सा होता है। साथ साथ हार्टवुड की बात करें, हार्टवुड मतलब बता दिया मैंने, पिथ के बगल की लकड़ी होती है हार्टवुड, जो पिथ से थोड़ी हल्की लेकिन बाकी पेड़ का सबसे मजबूत हिस्सा में हार्टवुड भी आता है, ठीक है ना।
सैपवुड क्या होता है मैं आपको यदि बताऊं तो सैपवुड क्या होता है, पेड़ अप जड़ों से या बाकी चीजों से जो गाढ़े पदार्थ का निर्माण करता है जो बाद में लकड़ी में बदल जाने वाला होता है, उस रस को सैपवुड बोलते हैं, ठीक है ना। सैपवुड प्रवाह करता है चारों तरफ, तो सैपवुड जिस लेयर में होता है, सैपवुड जिस लेयर में होता है उस लेयर को बोलते हैं कैम्बियम लेयर। उस लेयर को क्या बोलते हैं? Cambium layer. Cambium layer क्या होता है? सैपवुड लकड़ी के चारों तरफ एक लेयर में होता है, उस लेयर को कैम्बियम लेयर बोलते हैं। थिन लेयर, ठीक है ना। सैप जैसे एक होता है थिन लेयर है, किसके बीच में? सैपवुड और इनर बार्क के बीच में। सैपवुड का मतलब होता है जैसे सैप से जो जस्ट लकड़ी बनी है उसको सैपवुड बोल सकते हैं। सैप तो उस रस को बोलते हैं, सैपवुड मतलब जो लकड़ी जस्ट सैप से बनी है उसको। तो देखिए आउटर बार्क, इनर बार्क और उसके बाद सैपवुड। तो सैपवुड बना होगा तो किसी गाढ़े पदार्थ से ही सैप वाली लकड़ी, सैपवुड का मतलब होता है जो लकड़ी तुरंत, जो वुड तुरंत सैप से बना हो, यानी आउटर बार्क इनर बार्क है, बार्क मतलब छाल, और उसके बाद में रस प्रवाहित हो रहा है और उसी रस से सैपवुड बन रहा है, वो रस जिस लेयर में है उस लेयर को कैम्बियम लेयर बोलते हैं, ठीक है ना। इनर बार आउटर बार्क आप समझ चुके हैं कैसा होता है। मेडुलरी रेज क्या होती हैं? मेडुलरी रेज एनुअल रिंग्स को, एनुअल रिंग्स का मतलब समझते हैं, जब लकड़ी ऐसे मैंने कहा ना लेयर ले गया फिर लकड़ी का निर्माण करेगा, तो होता क्या है हर साल एक एक लेयर सी बनती है, फिर अगली लेयर आती है, फिर वो बनती है, फिर दूसरी लेयर, हर साल में एक घेरा लकड़ी के अंदर क्या होता है जुड़ता जाता है, तो एक रिंग बन जाती है। उस रिंग को बोलते हैं एनुअल रिंग। उस रिंग को क्या बोलते हैं? Annual ring. Medullary rays जो रेडियली पिथ से बाहर की तरफ जाती हुई दिखती हैं वो एनुअल रिंग्स को आपस में बांधे रखने का काम करती हैं, वो एनुअल रिंग्स को आपस में बांधे रखने का काम करती हैं। तो ये आपके मैंने सबके बारे में थोड़ा थोड़ा बता दिया और आपका माइक्रो स्ट्रक्चर लेवल पे ट्री का डिस्क्रिप्शन भी हो गया, ठीक है। दूसरी चीज की यदि हम लोग बात करें कि आप एक चीज और जान लीजिए कि ट्री बेसिकली दो टाइप के होते हैं। यदि हम लोग ट्री को क्लासिफाइड करें तो एक ट्री ऐसा हो सकता है जो कैसा हो, तो एक तरीके का ऐसा होता है जो एवरग्रीन होते हैं, और एक होते हैं एवरग्रीन का मतलब सदाबहारी, एक होता है सदाबहार, सदाबहार, सदाबहार या जिसको एवरग्रीन बोलते हैं, और एक होता है आपका पतझड़ी। दो तरह के वृक्ष होते हैं या आपका आ, जिसको बोलते हैं दो तरह के पेड़ होते हैं, ठीक है ना। तो एक तरीके का होता है आपका सदाबहार मतलब एवरग्रीन होता है आपका, एवरग्रीन है, तो एवरग्रीन और एक होता है डेसिडुअस। डेसिडुअस, डेसिडुअस का मतलब होता है ऐसे पेड़ जिनमें एक साल में एक बार पत्ते गिरे और फिर उसके बाद वो क्या हो, अपना वापस से पत्ता आए, तो वैसे को बोलते हैं हम लोग कि वो पतझड़ी है। और इंजीनियरिंग पॉइंट से सबसे ज़्यादा कौन सा इंपॉर्टेंट है, यही वाला। जो सदाबहार वाले होते हैं, नुकीले पत्ते वाले होते हैं, ये सब पेड़ नुकीली पत्तियां होती हैं, नुकीले पत्ते, इनमें इनके पत्ते कैसे होते हैं, नुकीले, और इनके पत्ते कैसे होते हैं, चौड़े पत्ते होते हैं इनके, कैसे होते हैं, चौड़े पत्ते होते हैं। तो पत्तों से पहचाना जा सकता है, जो नुकीले नुकीले पत्ते वाले पेड़ होते हैं ना, जैसे कि आप कोई भी जो पहाड़ों पर वृक्ष देखते हैं जिन पर अक्सर आपको ऐसी जगहों पे जो लगातार हरे खड़े रहते हैं, कई लोग घरों में शोरूम के लिए, शो पीस के लिए अशोक के पेड़ लगाते हैं, उनकी पत्तियां देखें नुकीली रहती हैं, उसका पत्ता गिरता नहीं है, लेकिन वो कमजोर पेड़ होते हैं। ज्यादातर जो सदाबहार वाले होते हैं वो कैसे होते हैं, कमजोर टाइप के होते हैं और not much useful for engineering works, मतलब not much used in used in engineering works, यानी ये इंजीनियरिंग के कामों में उतने नहीं प्रयोग किए जाते हैं। और ये सबसे ज़्यादा क्या होते हैं, मोस्ट यूजफुल होते हैं। क्या होते हैं, मोस्ट यूजफुल होते हैं। और ये भी दो तरह के होते हैं, एक होते हैं आपके कह सकते हैं इंडोजेनस, एक होते हैं आपके एक्सोजेनस, यानी जो बहिर्मुखी होते हैं एक्सोजेनस, और एक होते हैं इंडोजेनस। इंडोजेनस का मतलब होता है, इनको बोलते हैं बहिर्मुखी, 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 और इनको बोलते हैं अंतर्मुखी, अंतर्मुखी। अंतर्मुखी और बहिर्मुखी पेड़ों का क्या मतलब होता है, तो अंतर्मुखी बहिर्मुखी का इतना ही मतलब है कि ऐसे पेड़ जो बाहर की तरफ बढ़ते हैं, हर साल इनके तने की चौड़ाई में क्या होती है, वृद्धि होती है। मतलब हर साल इनके तने की चौड़ाई में वृद्धि होने का मतलब, जैसे आम का पेड़ है, बरगद का पेड़ है, चौड़ा होता जाता है। और वहीं बांस है, खजूर है, ताड़ है, नारियल है, ये सब क्या है, लंबे होते जाते हैं, तो इनको बोलते हैं अंतर्मुखी, ठीक है ना। और ये जो बहिर्मुखी होते हैं वो इंजीनियरिंग पॉइंट ऑफ व्यू से ज्यादा इंपॉर्टेंट है। तो यूजफुल होने वाले में एंडोजिनस में बम्बू थोड़ा बहुत यूज हो जाता है इंजीनियरिंग कामों में, बाकी कोई पेड़ ज्यादा इंजीनियरिंग कामों में प्रयोग नहीं किए जाते हैं। ज्यादा प्रयोग कौन किया जाता है, एक्सोजीनस ट्रीज, यानी बहिर्मुखी पेड़, ये सबसे ज्यादा प्रयोग किए जाते हैं किसमें, क्लियर है। तो अब एक चीज यहाँ पर और देखिएगा, अगर ये प्रयोग किए जा रहे हैं और इनसे बनने वाला जो ट्री होगा इसी का एक स्ट्रक्चर एक सौ, देखो हर ट्री में ये चीजें होती हैं, लेकिन अगर हम लोग अभी जैसे मैंने कहा ना कि कुछ चीजें मैं आपको अभी नहीं बताऊंगा, क्यों, क्योंकि जरूरत नहीं है। अगर कहें कि इसके इसके स्ट्रक्चर में और इसके स्ट्रक्चर में क्या डिफरेंस होगा। तो देखिए जनरली सब में ये सब चीजें तो होंगी, ये सब चीजें तो सब में होंगी, लेकिन बद्दी जैसे किसी किसी में एनुअल रिंग क्लियरली दिखाई देगा, किसी किसी में एनुअल रिंग क्लियरली दिखाई नहीं देगा। तो उस स्तर पर अभी आपको जानना नहीं है, आपको अभी कॉपी में लिखने का पॉइंट ऑफ व्यू अपना क्लियर करना है। बाकी जूनियर इंजीनियर की क्लास में एक एक चीज़ पर फोकस कर, करा जाता है कि हाँ किस में क्या है, किस में क्या है, कौन से ट्री कैसा, तो वो तरह की क्लासेज अगर मैं अभी दूंगा ना तो फैक्ट बेस्ड ज़्यादा हो जाता है। जैसे सीमेंट वगैरह वाला चैप्टर मैंने पढ़ाया था तो थोड़ा रोक करके पढ़ाता हूँ। वैसे एक चीज़ और बता दूं मैं आपको, क्लास में आपको प-, कभी पढ़िएगा पूरा क्लास तो आपको ये पता चलेगा कि बहुत सारी चीज़ें जानने को, जो कम जानता रहेगा वो ये कहेगा कि मैंने सब कुछ बता दिया। मैं हमेशा आपको कहूँगा देखो मैं बाकियों से ज़्यादा बताऊंगा फिर भी भैया कम है, क्योंकि अभी बहुत कुछ है जानने को, तुमको उतना नहीं बता रहा हूँ मैं। बाकियों से जितना तुम पढ़े हो उनसे ज़्यादा बताऊंगा, फिर भी मैं ये कहूँगा कि ये कम है, अभी ये कम है, मैं अभी कुछ जानता भी नहीं हूँ तो कितना बता पाऊंगा। कहने का ये मतलब है, ठीक है। जानने का मतलब कोई ज़्यादा पढ़ेगा तो यही समझेगा कि वो अभी कुछ नहीं जानता है। आप अभी कुछ दिनों बाद समझेंगे, जब आपको कभी ऐसा लगने लगे ना कि आप बहुत ज़्यादा ज्ञानी हो गए हैं सिविल इंजीनियर के, या आप बहुत अच्छी चीज़ें जान गए हैं, ये तो कोई जानता ही नहीं है, तो फिर आइएगा कभी मुलाकात किया जाएगा, ठीक है। हाँ आइए, तो ये सब चीज़ें आप समझिए कि जानने की कोई लिमिट नहीं है, लेकिन अभी भी इतना तक हम पेड़ों को समझते हैं। और हमारे लिए सबसे जो इंपॉर्टेंट पेड़ बचता है वो डेसिडुअस ट्रीज में एक्सोजेनस वाला ट्री जो है वो बचता है। क्लियर है? तो ये इसी का मेन स्ट्रक्चर है जो क्लियरली विजिबल होता है, जिसका तना स्पष्ट रूप से हमें ऐसा दिखाई देता है। क्लियर है? तो ये पेड़ों के बारे में थोड़ा समझा हमने। अब ये सब जो अभी तक मैंने बताया ना वो सिलेबस में आपके स्पष्ट रूप से लिखा हुआ नहीं था, बट मुझे इंपॉर्टेंट लगा इसलिए मैंने आपको बताया। उसमें ज़्यादा इंपॉर्टेंट ये वाला है कि पेड़ का अनुप्रस्थ काट का चित्र बना करके नामांकित करें और उसके भागों को समझाएं। इस टाइप से क्वेश्चन आ सकता है कि एक पेड़ के तने का स्वच्छ नामांकित चित्र बनाएं और आप उसके भागों को समझाएं। ये क्वेश्चन इस टाइप से इससे बन सकता है जो मैंने आपको अभी बताया, important Question है, ठीक है ना। अब यदि इसी तरीके से हम सिलेबस के पॉइंट पर सीधे चलें तो वहाँ सीधा बोला गया है किसके बारे में, सीधा पॉइंट जो रखा गया है कि डिफरेंट टाइप के जो ट्रीज हैं उनके बारे में बताइए और उन कौन कौन से ट्रीज होते हैं उनमें क्या खास बात होती है। तो डिफरेंट टाइप्स ऑफ Timber, ठीक है ना, different types of timber producing trees का मतलब होता है डिफरेंट टाइप्स ऑफ कौन कौन, जैसे मान लीजिए अलग अलग ट्री से Timber निकलता है। Timber ऐसे मैंने कहा ना, Timber जो होता है हर पेड़ से नहीं मिलता है, कुछ ही पेड़ होते हैं जो Timber दे सकते हैं। Timber मतलब the wood that can be used in construction work. तो मतलब हम यहाँ कह सकते हैं कि different types of different types of types of timber producing timber producing Timber प्रोड्यूसिंग ट्री यानी अलग अलग तरह के, अलग विभिन्न तरह के पेड़ जो Timber देते हैं, ठीक है ना, विभिन्न तरह के Timber देने वाले पेड़, ठीक है। अब उसमें से कौन कौन से लकड़ी हैं, एक पेड़ ऐसा है जिसको हम लोग बोलते हैं टीक, और टीक का मतलब होता है हिंदी में सागौन। टीक का मतलब हिंदी में क्या होता है, सागौन। सागौन की लकड़ी होती है एक लकड़ी। इसके बारे में कुछ खास बातें, कंस्ट्रक्शन में प्रयोग होने के लिए ये लकड़ी थोड़ी, एक मैं इसके बारे में बता दूं, हल्के पीले रंग की या फिर भूरे रंग की हो सकती है सागौन की लकड़ी। हल्का, अब देखो लकड़ियों की पहचान अगर आप तुम्हारे घर में कोई भी लकड़ी वाला बैकग्राउंड से होगा ना, तो लोग देख करके बता देते थे कि ये लकड़ी किस चीज़ की है। तुम भी देख के बता दोगे बहुत सारे, लेकिन कई ऐसी लकड़ी हैं जिनको देख के तुम नहीं भी पहचान पाओगे, ऐसी भी संभावना है। तो एक चीज़ जान लो कि सागौन एक ऐसी लकड़ी है जिसके बारे में थोड़ा सा हम बता देंगे तो तुम जान नहीं जाओगे, लेकिन तुम ये जरूर याद कर सकते हो। अगर मैं तुमको सब कुछ बता दूं तब भी तुम नहीं बता पाओगे कि ये किस चीज़ की लकड़ी है। क्यों? क्योंकि तुमने प्रैक्टिकली उसको देखा नहीं है। हालांकि कॉलेज में प्रैक्टिकली आपको ये दिखाया जाना चाहिए और उनकी पहचान कराई जानी चाहिए, लेकिन चलिए उस स्तर पे चीज़ें नहीं हो रही हैं तो कोई बात नहीं, लेकिन हमें कुछ चीज़ें तो जाननी है। जैसे ठीक है हम नहीं पहचान पाए, लेकिन पता चल गया कि किस लकड़ी का कहाँ प्रयोग करना है, तो कम से कम इतना तो जान लें। टीक का प्रयोग सबसे ज़्यादा घरों के फर्नीचर के रूप में या घरों के बिल्डिंग वगैरह उसमें दरवाजे खिड़कियों के रूप में किया जाता है। क्यों? पहली बात कि इसके रेशे, यानी इसके जो रेशे होते हैं, इसके जो फाइबर्स होते हैं, वो बड़े सुंदर माने जाते हैं, ठीक है ना, सुंदर माने जाते हैं। मैंने बोला, मैंने नहीं बोला सुंदर होते हैं, क्योंकि सुंदरता के पैमाने सबके लिए अलग अलग हैं, कहीं किसी को नहीं भी लग सकता है, बहुत सुंदर चीज़ हो किसी को ना लगे तो क्या ही सुंदर। इसलिए मैंने बोला कि ज़्यादातर लोगों ने सागौन की लकड़ी के जो रेशे हैं उनको सुंदर माना है, और इसी की वजह से वो सबसे ज़्यादा कॉस्टली भी है। सबसे ज़्यादा क्या है वो? कॉस्टली लकड़ी। यदि कोई पूछे कि सबसे महंगी इमारती लकड़ी, सबसे महंगी इमारती लकड़ी मैंने बोला, आप ये मत कहिएगा सर लकड़ी सबसे महंगी चंदन की होती है, लाल चंदन की, पुष्पा भाव वाली, तो मैं कहूँगा नहीं, वो इमारती लकड़ी नहीं है, चंदन के लकड़ी से कोई कंस्ट्रक्शन नहीं होता है। मैं कह रहा हूँ सबसे महंगी इमारती लकड़ी कौन सी है, तो वो सागौन की लकड़ी है। जितने फर्नीचर हैं, जितने आपके दरवाजे खिड़की हैं, उनके रूप में इसका प्रयोग सबसे ज़्यादा किया जाता है। दूसरा बात, इसका ये फायर रेजिस्टेंट भी, जल्दी आग नहीं पकड़ता है, आसानी से इसकी सीजनिंग हो जाती है। सीजनिंग क्या है अभी हम लोग इसको बताएंगे। सीजनिंग का मतलब होता है लकड़ी से उसके रस को हटाना, ठीक है ना, एक लेवल पर मेंटेन कर देना, ठीक है ना। हार्ड उतनी नहीं है, उतनी ज़्यादा हार्ड नहीं है, कठोर नहीं है, लेकिन हाँ ठीक ठाक हार्ड भी है, मॉडरेट लेवल की।
इस पर पॉलिश की जाती है, क्योंकि देखिए एक होता है पेंट करना और एक होता है पॉलिश करना। पेंट करने से क्या होता है, लकड़ी छिप जाती है अंदर। पॉलिश करने से क्या होता है ना, लकड़ी अंदर से दिखाई देती रहती है, बस स्मूथ हो जाता है, चिकना हो जाता है उसका सब। तो टीक पर हमेशा हम लोग क्या करते हैं, पॉलिश करते हैं ताकि इसके रेसे आर पार दिखाई देते रहें। क्लियर है पूरी बात? तो आपने ये समझा कि टीक के अंदर क्या खास बात होती है। इसी तरीके से और भी लकड़ियां हैं। कौन कौन सी और लकड़ी है, जैसे साल की लकड़ी आप समझ सकते हैं। साल समझते हैं, साखू जिसको बोलते हैं, साल यानी इसको हम लोग बोलते हैं क्या हिंदी में, साखू की लकड़ी, ठीक है। सबसे ज्यादा इसका प्रयोग किसके रूप में किया जाता है, इसका बीम्स के रूप में, मतलब कभी कभी गाटर पटिया की छत बनती थी पहले, तो बीम के रूप में जिसके ऊपर पूरा लोड रखा जा सके, काफी हैवी लोड, बीम के रूप में, स्लीपर के रूप में, स्लीपर्स के रूप में इसका बहुत ज़्यादा प्रयोग किया जाता था। सबसे मजबूत यानी स्ट्रॉन्ग एंड हैवी है, strong and strong and heavy, heavy यानी भारी और मजबूत होती है किसकी, साखू की लकड़ी, ठीक है ना। इसी तरीके इसका कलर कैसा होता है, भूरे रंग की लकड़ी होती है, और मतलब इतना इसके अंदर पॉलिश वगैरह तो उतना अच्छा इसके साथ नहीं होता है, दिखने में थोड़ी खराब सी और हार्ड सी होती है, ठीक है ना। और इसका ये ग्राउंड अंडरग्राउंड मतलब इसमें जल्दी पानी में भी नहीं सड़ती है, ठीक है ना, ये पानी में भी जल्दी खराब नहीं होती है। यानी लिख सकते हैं कि it's good for good for under under ground ground works, यानी ये जमीन वगैरह के नीचे दबाना हो, धंसाना हो, तब की केस में भी ये काफ़ी ज़्यादा मजबूत लकड़ी होती है। यानी मजबूती की बात करें तो उभर के सामने आता है, सुंदर नहीं होता है, हार्ड काफ़ी ज़्यादा होता है, स्ट्रॉन्ग एंड हैवी भी होता है, तो इसलिए बीम के रूप में इसका प्रयोग। टीक मैंने बताया सबसे कॉस्टली है, इस पर पॉलिशिंग की जाती है और इसके रेसे बहुत ज़्यादा सुंदर होते हैं। तीसरी किसी और लकड़ी के बारे में यदि हम लोग बात कर लें तो बहुत सारी और हैं, जिसमें आम की लकड़ी भी आती है, बहुत हल्की लकड़ी है, छोटे मोटे प्लैंक्स वगैरह यानी तख्ते वगैरह इसके, तखत का मतलब फ्रेम किसी और का बना लीजिए, लेकिन इसका तो इसका सबसे ज़्यादा क्या बनता है, पटरा चिराता है, इसका पटरा चिराई करके निकाल लिया जाता है। पटरा मतलब होता है प्लैंक, ठीक है ना। प्लैंक का मतलब इसका मतलब ऐसे तो इसका जो रंग होता है वो ग्रे कलर का लगभग देखा जा सकता है आम की लकड़ी का, या डार्क ब्राउन कलर का इसका देखा जा सकता है। इसका जो और इसके बारे में अगर कहें कि क्या खास बात होता है, उतना स्ट्रांग नहीं है, मॉडरेट स्ट्रांग है। और जो है इसका जो हर जगह पर पाया जाता है, आसानी से अवेलेबल लकड़ी, सस्ती है, उतनी महंगी नहीं है। तो जो कहीं पर बिछाने उछाने की बात हुई, तखत वखत बनाना हुआ, तो मैंगो यानी आम की लकड़ी का प्रयोग किया जा सकता है, ठीक है ना। उसके साथ साथ आता है देवदार। उसके साथ साथ और कौन सी लकड़ी आती है, कहेंगे सर ये सब क्या पढ़ा रहे हैं, थोड़ी देर में कुछ और ज़रूरी बातें पढ़ेंगे दोस्त, अभी उसके बारे में बात करेंगे, फिलहाल तो तुमको याद करना है। लकड़ियों क्या लिमिट नहीं है नाम का, तो मैं कुछ चीज़ें बता दूंगा। देवदार की लकड़ी क्या होता है, ये ये लगभग ना गाढ़े पीले या भूरे रंग की होती है। देवदार किस रंग की होती है, गाढ़े पीले या भूरे रंग की होती है, ठीक है ना। और ये सॉफ्ट वुड है, एक तरीके की नरम टाइप की लकड़ी है। कैसी है ये, सॉफ्ट टाइप की वुड है, इसका छूने में रफनेस इसके अंदर कम आएगी, सॉफ्ट वुड में आती है, ठीक है, सॉफ्ट वुड में है, लेकिन मजबूत पर्याप्त है, ये भी ध्यान रखिएगा। सॉफ्ट भले है लेकिन साथ साथ क्या है, मजबूत होता है। इस पर काम करना आसान है, फटता टूटता नहीं है, ठीक है ना। तो इसके अंदर आपको एनुअल रिंग्स भी क्लियरली क्लियरली मिलेंगे। मॉडरेट लेवल की स्ट्रॉन्ग कही जा सकती है, मॉडरेट मतलब मध्यम, मॉडरेट स्ट्रॉन्ग कही जा सकती है, बहुत ज़्यादा नहीं लेकिन मॉडरेट स्ट्रॉन्ग है। साथ साथ इस पर इजी टू वर्क है, इस पर काम करना क्या होता है, आसान होता है, ठीक है ना। उसके बारे में हम बात कर लें कि और ड्यूरेबल काफ़ी ज़्यादा होता है, लेकिन इसकी ड्यूरेबल का मतलब ये लंबे समय तक अपनी शक्ति को क्या रखता है, बनाए रखता है। मतलब आज जितना मजबूत है इसकी मजबूती में कमी नहीं आती, मजबूत बना रहता है, ठीक है। तो ये ज़्यादातर कहाँ पाया जाता है, पंजाब और उत्तर प्रदेश में जो पहाड़ों से सटा हुआ एरिया मिलेगा उधर आपको देवदार ज़्यादा मिलता है, ठीक है। तो देवदार हो गया। इसी के तरीके से यदि हम लोग कुछ और लकड़ियों की बात कर लें, जैसे कोई और चीड़ वगैरह कह सकते हैं, चीड़ है आपका, शीशम है आपका, ठीक है ना, शीशम। तो आपका चीड़ है, शीशम है, तो शीशम की लकड़ी जो होती है, इसका चीड़ की लकड़ी का भी स्लीपर बनाया जा सकता है आपका, ठीक है, स्लीपर बनाया जा सकता है। जो शीशम की लकड़ी है ना उसके मॉल्ड बनाए जाते हैं। जैसे आपने लकड़ी का कोई सांचा वगैरह बनाना है जिसमें ईंट वगैरह का पटरा वगैरह बनाना पड़ता था ना, ईंट को मोल्डिंग करने के लिए, उसको ईंट को ढालने के लिए, तो वो जो सांचे वगैरह बनते हैं वो शीशम की लकड़ी के बनाए जाते हैं, ठीक है। कटहल की लकड़ी आपकी होती है, ठीक है ना, कटहल की लकड़ी, कटहल से म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट बनाए जाते हैं। क्या बनाए जाते हैं, जो जितने भी वाद्य यंत्र आप जानते हैं ना, वायलिन है, गिटार है, तो म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट जो होते हैं वो सब किससे बनाए जाते हैं, कटहल की लकड़ी से बनाए जाते हैं, ठीक है ना। मलबेरी है, सहतूत जिसको बोलते हैं, खेल कूद का सामान जो होता है उससे बनाया जाता है, ठीक है ना। तो ये सब बहुत सारे टाइप के लकड़ियां हैं जिनसे अलग अलग चीज़ें जो है वो बनती हैं, क्लियर है। तो आपका सहतूत यानी मलबेरी।
इसकी, इससे हम लोग क्या बनाते हैं, तो खेल कूद का सामान, बैट बॉल हॉकी, ठीक है ना, ये सब क्या बनता है, इससे बनता है। जामुन की लकड़ी है, नाव बनाने के काम, तमाम चीज़ें होती हैं। इन सब लकड़ियों के बारे में थोड़ी सी जानकारी मैंने दी वो कि कौन सी लकड़ी के अंदर क्या खास बात होती है। तो यदि ऐसा कोई नाम देके नहीं पूछता है आपसे, अगर लिस्ट बना पड़े तो जितना याद आ पाए उतने का लिखिएगा, बाकी पूरा आपको जरूरी नहीं होता है, ठीक है। तो अभी तक जो आपने देखा वो क्या देखा, आपने देखा कि एक Timber क्या होता है, मतलब Timber कहने का मतलब Timber किसको कहेंगे, किसी भी वुड को Timber नहीं कहेंगे, वही वही लकड़ी Timber कहलाई जाएगी जिसको कंस्ट्रक्शन में प्रयोग किया जाए। एक, एक लकड़ी की संरचना तने की कैसी होती है माइक्रो लेवल पे, इसको मैंने आपको दिखाया। फिर मैंने आपको बताया पेड़ों का क्लासिफिकेशन किस तरह से हम लोग कर सकते हैं, जिसमें जो ट्री होता है वह तो एवरग्रीन या डेसिडुअस होगा, उसमें हम लोग सदाबहार वालों को कम पसंद करते हैं इंजीनियरिंग पॉइंट ऑफ व्यू से, पतझड़ी हमारे लिए ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, उसमें भी एक्सोजेनस ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। फिर हमने देखा कि अलग अलग तरह की जो लकड़ियाँ होती हैं, जो जिनसे हमको Timber मिलता है, उनके अंदर क्या खास बात होती है, उनको हमने देखा, ठीक है। जब इन लकड़ियों को हम लोग कहीं से भी ये सब पेड़ मिले, इनसे हम जान गए कि मिलते हैं। देखिए कन्वर्जन एक चीज़ है कि इनको किसी लकड़ी को सीधे पेड़ लेके थोड़ी कहीं लगा देंगे। पेड़ को जब आप जब आप मार्केट में जाते हैं और आप चाहते हैं कि हम कुछ चीज़ खरीदें, जैसे आपको तखत बनवाना हुआ तो आप पटरा खरीदेंगे, आपको कोई जैसे दुर्गा पूजा का टेंट बनाना है, आपको मंदिर वंदिर बनाना है, कपड़ा लपेटना है, टेंट खड़ा करना है, तो आप पतले पतले बिट खरीदेंगे, बैटन जिसको बत्ता बोलते हैं, ठीक है ना। आपको रेलवे में रेलगाड़ी के नीचे स्लीपर लगाना है तो आप स्लीपर खरीदेंगे, यानी सीधा पेड़ नहीं खरीदते हैं आप। यानी लकड़ी जो अवेलेबल होती है Timber मार्केट में, उसका मार्केट फॉर्म अलग होता है। यानी हम लोग को थोड़ा सा हेडिंग क्या पढ़ना है, ये सब हम लोग जो पढ़ रहे हैं ना वो सिलेबस के अकॉर्डिंग जा रहे हैं। ये हम अब पढ़ने जा रहे हैं market form of timber, market form of timber यानी इमारती लकड़ी बाजार में किस रूप में उपलब्ध है। मार्केट फॉर्म ऑफ Timber यानी बाजार में इमारती लकड़ी किस रूप में उपलब्ध है, कुछ तरीके से उपलब्ध है। जैसे पहले हम कह सकते हैं कि क्या वो लॉग के रूप में है, यानी सीधा लट्ठा के रूप में, सीधा लकड़ी का लट्ठा भी खरीद सकते हैं मार्केट में, छाल उतार के लकड़ी का लट्ठा आपको मिल जाएगा, ठीक है। दूसरा, आप उसको बॉल्क के रूप में खरीद सकते हैं, बॉल्क, ठीक है, इसको हिंदी में बोलते हैं सहतीर। इसको क्यों कहते हैं आप मुझे इंग्लिश में ही याद रखिएगा, आप भी इंग्लिश में याद रखिएगा। या फिर आप इसको बैटन के रूप में खरीद सकते हैं, बैटन के रूप में, या फिर आप इसको स्लीपर के रूप में खरीद सकते हैं, ठीक है, या फिर आप इसको प्लैंक यानी तख्ते के रूप में खरीद सकते हैं, ठीक है ना। और भी कई मार्केट फॉर्म है, मैं एक एक करके आपको बता रहा हूँ। पोल के रूप में आप यानी छोटे खंभे के रूप में खरीद सकते हैं इसको। इसके अलावा भी बहुत सारे तरीके होते हैं इसको, जिसके रूप में आप कहीं ना कहीं से लकड़ी को खरीद सकते हैं। खरीद इस रूप में सकते हैं, इनका प्रोडक्ट नहीं है, आप इनको फिर से चिराई वगैरह करके किसी न किसी रूप में लाएंगे ही, ये डायरेक्टली इस तरह भी नहीं यूज होंगे। मतलब मार्केट में आप खरीदेंगे तो आप लट्ठा खरीद सकें। सीधे कह सकते हैं कि मार्केट फॉर्म ऑफ Timber में यदि लॉग लॉग यानी लट्ठे की बात करते हैं तो छाल उतारा हुआ तना, छाल उतारा हुआ हुआ तना, इसको बोलते हैं हम लोग क्या, लट्ठा या लॉग। बॉल क्या होता है, ये ऐसा किस कलर ऐसा दिखेगा, ये बॉल कैसा होता है, तने को हल्का हल्का से काट करके, ऐसे हल्का हल्का से काट करके चारों तरफ से, और इसको ऐसे राउंडेड राउंडेड करके इस टाइप से ऐसे करके ऐसे करके जब इसको छोड़ा जाए इस टाइप से, तो इसको बोलते हैं हम लोग बॉल। मतलब उसकी चारों तरफ से चिराई कर दी जाए, किसी भी शेप की, जरूर नहीं कि किसी पर्टिकुलर शेप की रहे, जिस भी शेप की रहे, इस तरह से उसके चिराई करके छोड़ा जाए तो इसको बोलते हैं बॉल या सहतीर। बैटन क्या होता है, बैटन मतलब बत्ता, लकड़ी का छोटा छोटा टुकड़ा। छोटा टुकड़ा कैसे, ऐसे कम मोटाई का, ऐसे कम मोटाई का जो टुकड़ा होता है लकड़ी का, उसको बत्ता या बैटन बोलते हैं, ठीक है ना। यानी हमने क्या बोला लॉग के बारे में, मतलब इसका पूरा ट्रंक या तना होता है जिसमें जिसकी छाल उतार करके इसको गोलाई में क्या किया जाता है, रखा जाता है, इसको बोलते हैं हम लोग वो। बैटन का मतलब क्या बोलते हैं, इसका जो थिकनेस होता है ना वो 50 से 100 एम एम, यानी इसका जो बैटन होता है, इसका जो थिकनेस होता है ना यहाँ से यहाँ तक, वो 5 से 10 सेंटीमीटर, 50 से 100 एम एम इसका थिकनेस होता है, इसका बत्ते का यानी बैटन का, ठीक है ना। और इसकी जो इसकी जो चौड़ाई होती है ना, लंबाई कुछ भी हो सकती है, चौड़ाई लगभग 125 से 175 एम एम, चौड़ाई जो होती है यहाँ से 125 से लेके 175 एम एम तक इसकी चौड़ाई होती है, ठीक है। तो इसको बोलते हैं हम लोग बैटन। कई लोग बत्ता सीधे खरीदने जाते हैं, इसी का कहीं उनको यूज करना होता है डायरेक्टली, ठीक है ना, क्लियर है। तो आपको मार्केट में बत्ते भी मिल जाएंगे। प्लैंक का मतलब काफी चौड़ा पटरा, मतलब इसका जो उसका जो थिकनेस होता है, थिकनेस वो 50 एम एम से कम होगा, लेकिन उसका जो चौड़ाई होगा वो 50 एम एम से। देखिए प्लैंक का कोई वो नहीं है, फिक्स हिस्सा नहीं है। स्लीपर के बारे में पहले जान लीजिए, स्लीपर का फिक्स साइज होता है 25 गुणा तेरह सेंटीमीटर, ठीक है ना, 25 गुणा तेरह सेंटीमीटर ये स्लीपर्स की साइज होती है, 25 चौड़ा 13 गहरा, वो स्लीपर की साइज है। प्लैंक उसको कब कहेंगे, ये सब चीर के ही तो बनाए गए हैं लट्ठे से, ये भी चीरा गया, ये भी चीरा गया, अब प्लैंक किसको कहेंगे, तो इसका मतलब जो चौड़ाई हो, चौड़ाई वो 50 एम एम से अधिक और मोटाई 50 एम एम से कम, यानी इसकी जो थिकनेस होगी कभी भी कोई भी लकड़ी का ऐसा टुकड़ा जिसकी चौड़ाई यानी उसकी सॉरी उसकी मोटाई 50 एम एम से कम हो मोटाई क्या हो, 50 एम एम से कम हो, और जो उसकी ब्रेड्थ हो यानी चौड़ाई हो, ब्रेड्थ हो वो हमेशा 50 एम एम से अधिक हो, उसको बोलेंगे प्लैंक। पोल क्या होता है, ये वर्टिकली, पोल्स को क्या करते हैं हम लोग, वर्टिकल एक तरीके का मेंबर है जिसका हम लोग प्रयोग कर सकते हैं कहीं पर पिलर वगैरह बनाने के लिए, मतलब to use as, to use as vertical support, vertical support, किसी ऊर्ध्वाधर सपोर्ट के रूप में प्रयोग करने के लिए हम लोग लकड़ी के पोल का प्रयोग करते हैं। तो ये सब मार्केट में इसके मिलने वाले रूप हैं। आप खरीदने जाएंगे तो आप पेड़ नहीं खरीद लेंगे, खरीदेंगे भी तो उनको इस रूप में कन्वर्ट करा के रखा जाता है। आप क्या चाहते हैं आप बताएंगे तो इसमें से वो चीज़ आपको आसानी से मार्केट में मिल जाएगी। तो ये सब थे मार्केट फॉर्म ऑफ Timber, ठीक है। जब आपने लकड़ी कहीं से देखा और लकड़ी के अंदर के स्ट्रक्चर को समझा, फिर आप जाना कि मार्केट में लकड़ी इस तरह की मिलती है, तो कन्वर्जन से पहले, अब देखिए अगला जो टॉपिक है, मैं सिलेबस के अकॉर्डिंग चल रहा हूँ, सिलेबस के अकॉर्डिंग अगला पॉइंट जो आपका चल रहा है वो है सीजनिंग ऑफ Timber. ये मार्केट फॉर्म ऑफ Timber था। अब हम लोग अब पढ़ने वाले हैं किसको, सीजनिंग ऑफ Timber के बारे में, ठीक है ना। क्या, सीजनिंग ऑफ Timber, यानी जो Timber होती है उसकी जो सीजनिंग होती है यानी उसका संशोषण, यानी कहेंगे लकड़ियों का, लकड़ियों का संशोषण, क्या कहेंगे, संशोषण, ठीक है। ये क्या होता है, जब भी आप कोई लकड़ी खरीद करके या फिर पेड़ वगैरह खरीद करके लाते हैं तो उस लकड़ी में ना काफ़ी ज़्यादा सैप होता है, काफ़ी ज़्यादा रस भरा हुआ होता है, ठीक है। उन रस को पेड़ से यदि अलग ना करें, जैसे हरा पेड़ लाए, एक तो काफ़ी भारी होता है, हरा पेड़ क्या होता है, काफ़ी भारी होता है, तो उस, उस पेड़ के अंदर से वो रस यदि नहीं निकला और उसको चीर उर के आप जो है ये सब बना दिए जो आप सब बनाए हैं, तो ये बाद में जानते हैं क्या होगा, ऐंठ जाएगा, टेढ़ा हो जाएगा। मान लीजिए कभी देखे होंगे तखत वगैरह बनती है तो लकड़ी का ऐसे पटरा लगाया गया, फिर दूसरा पटरा, वो सिकुड़ करके बीच में गैप बना देता है। क्यों? उसमें एक्सपेंशन और आपका श्रिंकेज होता रहता है, ठीक है। इसलिए लकड़ी बाद में अपने रूप में बनी रहे, वो ज़्यादा ऐंठन वगैरह ना हो, इसलिए उसके अंदर जो लकड़ी का रस मौजूद है उस रस को निकालना बहुत ज़्यादा जरूरी है। यानी सीजनिंग का मतलब जो होता है, यदि मैं पूछूं कि सीजनिंग का क्या अर्थ है, तो ये है process of, process of removal, removal of sap, sap, sap from the timber या from the fresh timber, fresh timber timber and reduce reduce it to ten to twelve percent. यानी लकड़ियों से लकड़ियों से सैप हटाने की प्रक्रिया और उनको 10 से 12 परसेंट पर ले आके रोकने की प्रक्रिया क्या कहलाती है? सीजनिंग कहलाती है। जनरल ताजी लकड़ी में, यानी अमाउंट ऑफ सैप जो होता है, अमाउंट ऑफ सैप, सैप मतलब ताजी लकड़ी में in fresh timber, fresh fresh tree यानी कोई ताज़ा पेड़ हो उसके अंदर सैप का परसेंटेज 50 परसेंट से लेकर के 100 परसेंट तक होता है। 50 से 100 परसेंट तक उसमें क्या होता है? रस होता है। तो इतना ज़्यादा उसमें हरापन होता है तो उसको हटाना किसी तरीके से उसके अंदर का रस क्या हो निकले, और लेकिन एकदम ख़त्म ना हो, थोड़ा सा उसके अंदर रस बचा होना चाहिए। कितना? 10 से 12 परसेंट ले आकर के उसको रोक दिया जाता है, उससे कम नहीं करना चाहिए। कारण क्या है उसका? क्योंकि जब लकड़ी पूरी तरह से सूख जाएगी ना तो फिर उसका चीरेंगे ना तो पट से फट जाएगा, फिर वो सही से उस पर काम नहीं हो पाता है। ठीक है, तो संशोषण का मतलब होता है, संशोषण का मतलब होता है लकड़ियों के अंदर से सैप की मात्रा को कम करके 10 से 12 प्रतिशत पर नियंत्रित करना। ठीक है ना, लकड़ियों के अंदर सैप की मात्रा को कम करके 10 से 12 प्रतिशत पर नियंत्रित करना, इसको बोलते हैं हम लोग सीजनिंग ऑफ Timber. ठीक है, अब सीजनिंग यानी लकड़ी के अंदर से रस निकालना ताकि उससे एक अच्छा प्रोडक्ट बन जाए, इस इस प्रक्रिया में को करने के कितने तरीके हैं। यानी यदि हम बात करें मेथड ऑफ सीजनिंग की, किसकी बात करें? मेथड ऑफ सीजनिंग की, तो सीजनिंग के मेथड को अगर हम लोग बांटें, ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है ये सब, method of seasoning, method of seasoning, ठीक है ना। मेथड कौन कौन से होते हैं? एक होता है जिसको बोलते हैं हम लोग नेचुरल और एयर सीजनिंग। नेचुरल यानी इसको या कहें हम लोग नेचुरल सीजनिंग, या फिर इसी का दूसरा नाम है एयर सीजनिंग। क्या कहते हैं? एयर सीजनिंग। ये नेचुरल तरीके से की जाती है। दूसरा तरीका होता है आर्टिफिशियल सीजनिंग, कहें इसको artificial seasoning, artificial seasoning, seasoning. और ये कितने तरह की होती है? तो आप इसमें कई तरीके से आर्टिफिशियली, नेचुरली कैसे किया जाएगा मैं बताऊंगा, लेकिन आर्टिफिशियली न जाने कितने तरह के तरीके हैं। मैं वन बाय वन यदि सबके बारे में आपको बताऊं, आर्टिफिशियली करने के लिए सबसे इंपॉर्टेंट या सबसे जो बढ़िया माना जाता है वो माना जाता है भट्ठा संशोषण, यानी इसको बोलते हैं किन सीजनिंग। मैं सबके बारे में अभी आपको बताऊंगा। किन सीजनिंग, किन सीजनिंग होता है। उसके अलावा होता है वाटर सीजनिंग, आपका क्या होता है वाटर सीजनिंग, सबके बारे में थोड़ा थोड़ा बताऊंगा। उसके बाद कहते हैं बॉइलिंग, बॉइलिंग। उसके बाद आपका आता है कि इलेक्ट्रिक सीजनिंग, इलेक्ट्रिक सीजनिंग के बाद आपका आता है केमिकल सीजनिंग। क्या आता है? केमिकल सीजनिंग, केमिकल सीजनिंग। इतने टाइप की सीजनिंग जो हो सकती है आर्टिफिशियल तरीके से हो सकती है। अब यदि हम लोग बात करें कि नेचुरल सीजनिंग क्या होती है, देखिए इसमें लगता है लकड़ियों को, मतलब लकड़ी कहीं से पेड़ वगैरह की निकालें, काटें उनको और उतार कर के, देखिए सीजनिंग की प्रक्रिया को समझने के लिए फॉलिंग ऑफ ट्री को आपको समझना पड़ेगा। जब भी किसी पेड़ को गिराया जाता है ना, यदि पहले से प्लानिंग हो कि यहाँ के पेड़ों की कटाई करके इनको प्रयोग करना है किसके रूप में, किसी न किसी बिल्डिंग रूप में यूज करना है, ठीक है, तो अथॉरिटी ले करके पूरी तरीके से, और इन लकड़ियों में जैसे पेड़ को गिराना है दो साल बाद, तो पहले ही जगह जगह पे चीरा लगा देते हैं। चीरा मतलब जहां से काटना उसके तने को दो तरफ से काट के छोड़ देते हैं, ताकि जो रस इसके अंदर चढ़ रहा था वो रस धीरे धीरे रुक जाए, यानी खड़ी खड़ी स्टैंडिंग ट्री ही धीरे धीरे क्या करे, सूखने लगे, तो वो सबसे अच्छी सुखाई होती है। लेकिन यदि चलिए वैसा नहीं भी हुआ है तो पेड़ को गिरा लिया गया, उसको खुली हवा में कहीं पर चट्टा लगा करके, चट्टा का मतलब एक पेड़ ऐसा, फिर दूसरा, फिर तीसरा, ऐसे एक दूसरे के ऊपर क्या किए, ऐसे, फिर ऐसे, फिर ऐसे, एक दूसरे के ऊपर ऐसे पूरा लेयर, पहले एक लेयर ऐसे, फिर एक लेयर, फिर एक लेयर, ऐसे रख करके इनको खुली हवा के अंदर और ऊपर से बारिश से रोक दें, मतलब ऊपर से इनके आ, मतलब छत बना के, छोटी करकट वगैरह का ढालू छत बना दिया गया ताकि इनके ऊपर बारिश ना हो, लेकिन हवा इनके बीच में से सर्कुलेट होती रहे। और इस तरह से इनको छोड़ दिया जाता है कितने सालों के लिए, थ्री टू फोर ईयर्स के लिए। तो धीरे धीरे इस लकड़ी के अंदर का जो रस होता है वो सूख जाता है three to four years. Time बहुत ज़्यादा लगता है इसकी सीजनिंग में, टाइम टेकिंग है, लेकिन बेस्ट क्वालिटी की Timber मिलती है इससे, बेस्ट क्वालिटी Timber आपको मिलती है यहाँ से, ठीक है। इस तरह के यदि लकड़ी के रस को यदि इस तरह से सुखाया जाए तो बहुत बेस्ट क्वालिटी की Timber मिलेगी। तीन से चार साल का समय लग जाएगा और बहुत ज़्यादा समय लग जाएगा आपका, ठीक है। तो ये मुख्य बातें हुई। लेकिन हम चाहते हैं कि हमारे लकड़ी जो हम लोग लिए हैं उससे रस हमें क्या हो, बहुत ही जल्दी सूख के मिल जाए, यानी उसकी सीजनिंग की प्रक्रिया तेज हो जाए। तो उसके लिए हम लोग भट्ठा संशोषण, ये बी I S recommended है, ब्यूरो ऑफ इंडियन स्टैंडर्ड ने इसको रिकमेंड किया है। इसमें करते क्या है, एक बंद कमरे के अंदर, बंद कमरे के अंदर लकड़ियों को भर के यहाँ पे और वैक्यूम क्रिएट कर देते हैं। वैक्यूम मतलब होता है क्या, जैसे एक बंद कमरा हो, ऐसा रहे कि इसमें खिड़की दरवाजा कुछ ना हो, और उसमें एक जगह पर बंद करके और उसमें सक्शन किया जाए। सक्शन का मतलब कम समझते हैं, वैक्यूम क्रिएट करने का मतलब उसमें से एटमॉस्फेरिक प्रेशर को हटा दिया जाए, तो इसके अंदर से रस अपने आप बाहर आ जाता है। अब फिर इसके अंदर, इसके अंदर जो, जो कमरा होता है ना, उसमें टेम्परेचर और ह्यूमिडिटी को कंट्रोल करने के लिए लगा रहता है क्या व्यवस्था। ह्यूमिडिटी और टेम्परेचर इसमें कंट्रोल किया जा सकता है उस कमरे के अंदर जिसमें लकड़ी को रखा जाता है। केवल केवल विद इन वन वीक, यानी हफ्ते भर के अंदर, विद इन वन वीक यानी हफ्ते भर के अंदर इससे पूरी आपकी सीजनिंग हो जाती है। किन सीजनिंग को हिंदी में भट्ठा संशोषण बोलते हैं। भट्ठा संशोषण में एक बंद कमरे में लकड़ी के पूरे ढेर को लगा करके उसमें गर्म हवा प्रवाहित कर दी जाती है, जिससे उस लकड़ी के अंदर अंदर जो सैप है वो पूरी तरह से सूख जाता है और इसमें ज़्यादा से ज़्यादा एक हफ्ते का समय लगता है, ठीक है ना। उस कमरे में नमी को और तापमान को कंट्रोल करने के लिए व्यवस्था बनी रहती है। ये सबसे महंगा भी है, सबसे कॉस्टली तरीका है, कह सकते हैं ये सबसे कॉस्टली तरीका है लकड़ी के सैप को हटाने का, ठीक है। फिर आपका आता है वाटर सीजनिंग। वाटर सीजनिंग में सीधे लकड़ी के लट्ठों को बांध करके और रनिंग वाटर में छोड़ दिया जाता है। रनिंग वाटर में, रनिंग वाटर का मतलब क्या होता है, कहीं पर नदी का पानी बह रहा, पेड़ों को काटा गया, पेड़ों को लट्ठों को रस्सी से बांधा गया और बांध करके पानी में छोड़ दिया गया, तो पानी ना क्या होता है, इनके अंदर से धीरे धीरे घुसता है इनके अंदर और बह के दूसरे तरह से निकलता जाता है। मतलब लट्ठे पूरी तरह से पानी में डूबे रहते हैं लेकिन आगे नहीं बढ़ पाते हैं, पानी इनके अंदर ऐसे जाता है, टकराता है, इनको धोते हुए बार बार निकलता है। तो धीरे धीरे उस रनिंग वाटर की वजह से कुछ दिनों में उनके अंदर से पूरा रस क्या होता है, बाहर हो जाता है। कहेंगे सर फिर पानी घुस गया, पानी का सूखना उतना बड़ा काम नहीं, पानी आसानी से सूख जाता है, लेकिन जो रस है वो निकल जाना चाहिए। तो रनिंग वाटर के अंदर इनको रख करके इनके अंदर से यदि सैप को रिमूव कराया जाए तो इस प्रक्रिया को कहते हैं हम लोग वाटर सीजनिंग। तीसरा तरीका है कि पानी को बड़े बड़े हौज में, हौज मतलब बड़ी बड़ी समझिए कि बॉयलर टाइप का, उसमें पानी बॉयल हो रहा है और लकड़ी के लट्ठों को उसी में डाल दिया जाए तो वो पानी में पूरा बॉयल हो जाता है, ठीक है ना। तो बॉयल होने के बाद उसके अंदर से पूरा सैप तो बाहर हो जाता है, लेकिन Timber भी क्या हो जाती है, कमजोर हो जाती है। Timber भी क्या हो जाती है, कमजोर यानी वीक पड़ जाती है। उसका आप किसी चीज को गर्म करेंगे उसके रेसे ना उबल जाते हैं, तो वो लकड़ी खराब क्वालिटी की हो जाती है। सीजनिंग तो हो जाती है लेकिन Timber कैसी हो जाती है, वीक हो जाती है। बाकी उसमें सबसे बढ़िया क्वालिटी की Timber है, इन सबसे जो भी Timber आएगी वो उससे उतनी अच्छी नहीं होगी, ठीक है। इलेक्ट्रिक सीजनिंग होती है, लकड़ी का ये लट्ठा है, इसके दोनों तरफ से क्या होता है, इलेक्ट्रिक के तार, हरी लकड़ी रहती तो जोड़ दिए जाते हैं। इलेक्ट्रिक का प्रवाह इतना तेज होता है कि पूरा रस उसी में क्या होता है, सूख जाता है और लकड़ी कंडक्टिव कंडक्टिविटी, हरे पेड़ में करंट उतरता है आपको मालूम होगा, लकड़ी सूख जाए तो वो नॉन कंडक्टिव हो जाती है। तो इलेक्ट्रिक सीजनिंग। और लास्ट आता है केमिकल सीजनिंग, जिसमें लकड़ी के जो कटे हुए सिरे हैं दोनों, उन पर किसका लेप किया जाता है, सॉल्ट्स का लेप। सॉल्ट्स मतलब होते हैं नमक, एक तरीके से समझिएगा, आपने सुना होगा कि नमक पानी बहुत तेज सोखता है, ठीक है ना। तो इसके सिरों पर सॉल्ट्स का लेप कर दिया जाता है, जो इसके अंदर नमक क्या करते हैं, आसानी से इसके अंदर के पानी को सोख लेते हैं। तो ये सब प्रक्रियाएं थी किसी न किसी तरीके से लकड़ी के अंदर से नमी हटाने की प्रक्रिया, यानी method of seasoning of timber. तो ये क्वेश्चन आपसे बार बार पूछा जा सकता है कि सीजनिंग क्या है, और साथ साथ ये भी पूछा जा सकता है कि इसकी कितनी विधियां हैं। तो मैंने आपको सीजनिंग क्या है समझाया, और उसके बाद मैंने आपको ये भी बताया कि उसकी कितनी विधियां हैं। आपको इनको लिखना भी पड़ सकता है, नोट्स में लिखा रहेगा कि कैसे आपको लिखना है, ठीक है ना। तो आज की क्लास में हम लोगों ने सीजनिंग तक का काम क्लियर किया है। सीजनिंग का अभी बहुत सारे टॉपिक, जैसे इसका डीके क्या है, इसमें जो आपके डिजीजेज क्या होते हैं Timber में, इसके आपका इस Timber का प्रिजर्वेशन कैसे किया जाता है, इन चीज़ों के बारे में भी पढ़ना है, लेकिन वो अगले लेक्चर में। तब तक के लिए मुझे दीजिए इजाज़त, धन्यवाद।